आपने काफी बार train stations, airports, cafes में public mobile charging stations देखे होंगे These are life savers, कई बार cap book करनी होती है और अपने phone में battery नहीं है तो हम इन stations के थुरू अपना phone charge कर सकते हैं, बरले में बस 16-17 लाग रोपे देने पड़ते हैं ऐसा इसलिए क्योंकि जिस port से हम phone charge करते हैं, उसी port से data transfer भी हो सकता है तो कुछ समझदार लोग इन stations के USB port हैं, उनमें एक extra chip लगा देते हैं या फिर वहाँ पर अपनी data cable छोड़के जाते हैं, जिसके अंदर एक extra chip है, that is compromised हमें लगता है कोई बिचार अपनी cable छोड़के गया है, उसी की cable से अपना phone charge कर लेते हैं और वहाँ से हमारे phone में malware install होता है, जो धीरे-धीरे contacts, galleries, banking information and OTPs उस hacker तक पहुंचाता है इसे कहते हैं juice jacking fraud, इसी टेकनिक को यूज करके हैं एक high profile person के bank से 16 लाक रुपे चोरी किये गए SBI और काफी states की police ने इस पर warning भी इशू की है, तो अगर आपको अपना phone charge करना है, तो adapter carry करो और उससे किसी electric socket में लगाओ केबल आपकी खुद की होनी चाहिए, किसी भी USB port में वो केबल मत लगाओ, and अगर लगानी पड़ भी जाए, तो phone को पहले power off करो, ताकि उस rate में phone data transfer ना कर पाया